सबीको नमस्कार मैं हूँ सुबहा साथ आप देख रहें यूटूब का प्राचिन कानिया चानल को और मैं फिर सा हाजर हूँ एक नए वीडियो के साथ में आज की इस वीडियो के माध्यम से भी हम डिसकस करेंगे अपने एक सस्क्राइबर के सवाल के बारे में जैसे कि आप स दूसरी सर्वीशित के बारे में जिसके माध्यम से आपकी सेवा में हमेशा लगे रहते हैं तो आज की वीडियो के माध्यम से भी मैं बात करूँगा जैसे मैं Caesar एक सस्क्राइबर के सवाल के बारे में, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले में आपको उन सस्क्राइबर का नाम और उनका जो सवाल है, वो मैं आपको बता देता हूँ, वह सवाल का स्क्रीन सोट भी आपको मिल जाएगा, ये सवाल लिया है मैंने multiple tips official, इनका कोई channel का नाम ह होगा, इन्होंने मुझसे पूछा है कि सर मिरत लोगों को कब तक जनम नहीं मिलता है, वह हमेशा सालो साल सपने में क्यों आते रहते हैं, वो बोल रहे हैं कि पिरसन के उत्तर में हूँ, सर जरूर जवाब दीजेगा, तो देखिए मैं आपका नाम तो बार-बार नहीं ले इस वीडियो के माध्यम से भी इन्होंने जो सवाल पूछा है, उसके बारे मैं आपको आंसर करूँगा, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज चैनल को सस्क्राइब कर लिजेगा, जैसे हमने पिछली वीडियो में भी बताया, कि 80% जो भी हमारी वीडियो को देखने हैं, इस चैनल को सस्क्राइब नहीं कर गए हमने सारा डेटा यूटूब हमें प्रॉइड करता है कि कि किनओ ने सस्क्राइब किया है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि वीडियो को आगर बंढ़ने से पहले आप जो कर लिए और वीडियो को लाइक और कमेंट भी कीजिए क्योंकि आपकी इंगेजमेंट बहुत कम आती है वीव जाते हैं लेकिन इंगेजमेंट कम आती है तो मैं चाहता हूं कि कि आप हमें सपोर्ट करो आप जो भी लिखना चाहते हैं हमारे बारे में कि हम और अपनी सर्वेशिस को कैसे अच्छा कर सकते हैं जो भी आपके सजेशन है आप कमेंट सेक्षन के बॉक्स के मात्यम से कर सकते हो और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा तो चलिए अब हम ब क्याते हैं ज्याद कि आज का जो सवाल हो जो विषियस बात ही जो मुझे विषियस लगी हो के आप पोच रिया है, कि इसलिए जैसे कि मेन-नों सवाल को आपके एक दो सबादने याद करने के लिए और वो पूछने के मुरत लोगों को कब तक जनम नहीं मिलता हमेंसा सालो सालो सपनों में क्यों आते रहते तो जैसे मैंने बता है कि उनकी बिढमना यही है कि हम कैसे identify करें कि उनको जना मिला है नहीं मिला है सपनों में तो आ रहे हैं क्या बात है कैसे है तो यह पूरा संदर वाज हम clear करेंगे देखिए हम क्या सोचते हैं हमारे इसाफ से एक-एक साल और जब कोई हमारा परीजन जाता है तो एक-एक दिन भी एक-एक साल की तरह लगता है और जब एक साल होता है तो साल हमारा लगता है दस साल के पर उपर लेकिन जब वो सोल वहाँ पर जाती है spiritual world में तो देखिए उनके लिए काल के काल बीच जाते हैं मतलब हमें लगेगा हमारे सो साल बीच के उनके लिए एक मिनिट भी नहीं लगेगा तो इस तरह से सारी चीज़े होती है अब आपकी जब सपोस करो आपने 20 साल के आयूम किसी अपने परिजन को खोया है और आप उनके चाहते थे और आपके उनसे अटेजमेंट थी या इंगेजमेंट जादे थी तो आपके सपनों में आ रहे हैं तो इसका मतलब यह नहीं कि उन्हें कहीं जनम मिल गया है इस बात को आप गोर से देखिए यह फैक्ट है जब तक किसी को जनम नहीं मिलेगा अगर वो चाहे हैं तो आपके सब कौन से माइट के माद्यम से वो आपके सपनों में आ सकते हैं मैं आपका यह इंसोर्ट अगर आंसर करूँ तो बिलकुल आ सकते हैं लेकिन जैसे ही वो आपके सपनों में आना बंद कर दें तो इसका यह भी मतलब नहीं है कि उनका जनम हो चुका है कई बार वो खुद से डिसाइड करते हैं कि आप मुझे उनके सपनों में नहीं जाना क्योंकि जो स्प्रिच्छल गाइड जो होते हैं जो उनके एंजल होते हैं उनको best suggest करते हैं जो उनके लिए उनकी life journey के लिए best होता है इसके बाद में देखिए मैं आपको एक और confusion दूर करते ना चाहता हूँ आपने उन लोगों को भी सपनों में देखा होगा जो आपके जीवन में अभी भी जिंदा है ठीक है और भी लोग आपके सपनों में आते होंगे और आप तो अभी सोच सकते हो कि देखियो तो अभी जिन्दा है वो कैसे सपनों मा सकते हैं तो इसका भी जबाब है क्योंकि इसके बाद में आपको यही आंसर आने वाला होगा यही question आपका आने बाला होगा, आप यही पूछते, कि मैं तो आपने ऐसा बताया, लेकिन जो जिन्दा हो लोग की सपने माते हैं, तो उसका भी मैं आपको बता जिता हूँ, देखरे, जो लोग जिन्दा होते हैं, जो सपने माते हैं, जब हम सो जाते हैं, या हम अपना जो आ आपका engagement है, आपने ऐसे भी बहुत सारे सपने देखे होंगे, कि चलो सपोस करो, आज आप किसी से ज़्यादे मिले या किसी के बारे में ज़्यादे सोच रहे हैं, आप उससे सपने में मिल लिए, यह सपने में उसको आपने देख लिया, लेकिन ऐसे भी आपको सपने आते होंगे, कि जिस सक्स से आपका भी मिले ही नहीं हो, जिस जगह आप गए ही नहीं हो इस दुनिया में, या क्योंकि इस जनम में, तो आप उनसे भी मिलते हों, तो देखे, यह पुरा खेल है आपकी सोल का, आपका logical mind जो है, चेतन मन जो है, वह है आपकी help नहीं करता है, सब को समझाने में, या समझते हुए, कि बताने में, कि हाँ ऐसा कुछ है, या उसको मानने में, वह हमेशा इन सारी चीज़ों को नकारता है, तो इसी में आपको doubt पैदा हो, लेकिन जब आप अपने अपचेतन मन की सुनना स्टार्ट कर देते हो, जब आपके internal awakening स्टार्ट हो जाती है, तब आपको इस चीज़े समझ में आने लगती है, कि देखे, इस तरह से इस चीज़े workout नहीं करती है, तो अब मैं आता हूँ अपने back to the topic जो उन्होंने मुस्साज पूछा था कि कैसे पता करें, कि ये हकिकत क्या है, क्या जूट है, कब तक किसका जनाम होता है, क्या नहीं होता है, कि मिलत लोग कब तक सपनों मा आते हैं, कब तक नहीं आना चाहता है, तो देखिए, जब तक sprint आपकी चाहेगी, किसी के सपने मा आना ना आना बहुत सारी चीज़ों पर depend करता है, इतने सालों तक क्यों आते हैं, और भी बहुत सारी चीज़ों पर depend करता है, हम किसी एक चीज़ को लेकर इस पर नहीं जा सकते, ये इतना tricky है, क्योंकि nature ने सारी चीज़ों का ऐसे बनाया हुआ है, कि आप इसको बहुत आसान कर देना चाहते हो, अगर जीवन इतना आसान होता है, इतनी सारी चीज़ों आसान हैं, लेकिन हम उसको बनाना नहीं पाते, तो पूरे nature का जो गर्ब है, उसना ऐसा बनाया हुआ है, कि उसको समलिने में आपको बहुत दिक्कत होती है, अब जैसे मैंने बताया, कि देखे, जब वो लोग हैं, जो आपसे connection establish करना चाहते हो, अब ही तो आप पीड़ा में हो, तो आपका अपचेतन मन, या आपकी पूरी इस्तिती ऐसी रहती है, कि आप easily उनको adopt कर पाते हो, उनसे connection establish कर पाते हो, लेकिन जब आप उनको भूलने लगते हो, चार साल के बाद में, पांस साल के बाद में, या उनके पिरती curiosity काम होने लगती है, तो अब भी same thought process के साथ में जाते हैं, कि चलो ठीक है, अब हमें भी अपनी life cycle को आगे बढ़ाना चाहिए, और आगे कि जो उनकी उन्नती के लिए जो अच्छा हो सकता, उसको करना चाहिए, तो इस बज़े से भी सपने में कमाना स्टार्ट करते हैं, कुछ लोगों के ऐसी रहती है कि उनकी curiosity कितनी भी साल हो जाए, कैसी हो जाए, अक्सर बनी रहती है, तो उनके जो परिजन रहते हैं, अक्सर उनके सपने माते रहते हैं, कुछ लोगों को ऐसा रहता है कि परीजन हास से गये हैं, वो कभी-कभी आकर विजिट करना चाते हैं, वो ऐसास कराना चाते हैं कि हम आपके आसपास ही है, आपके मदद में लगे हैं इसके बाद-बाद में आपने बहुत सारे सपने ऐसे भी देखे होंगे, जो आपके पिछले जनम से related होते हैं, लेकिन दरेसल आपकी बढ़मना यही है कि आपका जो logical mind है, जो चेतन मन है, आपको बताता नहीं है, आपको इसको मानने के लिए भी agree नहीं करता, हमेशा उसको ज जो ट ला जेता है कि यह घुट कहके लेकिन बिल्कुल होता है, जब आप कई बार अपने प्षली सपने भी देखते हो तो इस इस सपन से भी टिगर करते हैं, तो इसलिक्ट सारी सपनों के माध्यम से जो सारी चीज़े हैं, इसुन में बहुत सारी चीज़ों का matter रहता है, ह आपको एक keyword है, जिसको मैं बोलता रहता हूँ, merit, यानि कि हर एक soul की एक merit रहती है, उस merit से वो अंक कमाती है, जैसे मैं बस एक गणित के इसाब से आपको बता रहा हूँ, वो अंक सिर्फ उसके mathematics के इसाब से समझ लो, कैसे भी समझ लो, उसको allow करता है, अपने परिजनों के अपने माने के लिए, physically रूप में, जो हम जहां रहते हैं, हमारे घर में रहते हैं, इस जगह पर आने के लिए, देखने के लिए, यानि कि कहूं तो अर्थ पर विजिट करने के लिए, लेकिन अगर वो merit complete नहीं है, तो आपको वो earn करने परती है, उसको earn करने के लिए भी का आपने इस चैनल को सब्सक्राइब ने करा, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा, और जैसे मैंने रिक्वेस्ट की जिए, कि बाकी लोग की जो भी हमारी वीडियो देखते हैं, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा, थैंक यू बेरी मच, मिलते हैं तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद थैंक्यू झाल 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 झाल